जहां कोरोना वायरस दुनिया भर में कोहराम मचा रखी है, वहीं अलग अलग देश अपने तरीके से इस बीमारी से लड़ रहे हैं। ऐसे में कोरोना के खिलाड़ी बने सबसे बड़े हथियार Vaccine को लेकर भी तरह तरह की अफवाहें फैली हुई है, जिससे लोग Vaccine लेने से झिझक रहे हैं। ऐसे में दुनिया की सभी देशों की सरकार अपने अपने तरीके से लोगों को Vaccine के लिए जागरूक और उत्साहित कर रही है। ऐसे में indonesia की सरकार ने लोगों को वैक्सीनेशन के प्रति उत्साहित करने के लिए एक अनोखा तरीका अपनाया है। indonesia में अब Vaccine लेने वाले लोगों को मुफ्त में Chicken दिया जा रहा है। पश्चिमी जावा के सियांजुर रिजेंसी में 45 साल और उससे अधिक उम्र के नागरिकों को दिए जाने वाले टीकों की संख्या बढ़ाने के लिए जिला में अधिकारियों ने मुफ्त में Chicken देने का फैसला किया है। पेकाट के उप जिले में सहायक पुलिस आयुक्त गलीह अप्रिया ने कहा कि ज़्यादा उम्र के लोग सरकार के टीकाकरण कार्यक्रम में शुरुआती रोलआउट के दौरान Vaccine लेने में झिझक रहे थे। गलीह अप्रिया ने कहा, शुरुआत में टीके को लेकर सोशल मीडिया के जरिए ऑनलाइन बहुत सारी गलत सूचनाएं लोगों के बीच पहुंची, जिसके झांसे में वो आ गए। अधिकारी के मुताबिक बहुत से बुजुर्गों ने सोचा कि Vaccine कोरोना को नहीं रोकती और गंभीर बीमारियों के साथ ही मौत का कारण भी बन सकता है। पुलिस ने पिछले महीने स्थानीय प्रशासन और स्थानीय स्वास्थ्य केंद्रों के सहयोग से मुफ्त Chicken कार्यक्रम शुरू किया था। कार्यक्रम शुरू होने से पहले 200 में से केवल 25 निवासी टीका प्राप्त करने के इच्छुक थे, लेकिन अब स्वास्थ्य केंद्रों पर प्रतिदिन 250 से ज़्यादा लोग टीकाकरण के लिए पहुंच रहे हैं। सीएनएन indonesia के अनुसार गैलीह ने कहा कि अधिकारियों ने कार्यक्रम के परिणाम स्वरूप 500 मुर्गियां मुफ्त में दी है, लेकिन उन्होंने व्यापक टीकाकरण पर जोर देने के लिए अन्य कदम भी उठाए हैं।